आज हम बनाएँगे Weight Loss Pan cake, जिसके लिए हमें सामान चाहिए, बेसन चाहिए तीन टेबलस्पून, आठ से दस पालक के पत्ते, एक कांदा चाहिए, स्वाद के अनुसार नमक और लाल मिर्ची चाहिए। सीक्रेट मसाले जो इसमें मैंने यूज़ किए हैं वो है दालचीनी पाउडर और चिया सीड, थोड़ा सा पानी और ऑयल यूज़ करेंगे हम लोग। ऑयल बहुत ज़रा सा यूज़ करेंगे क्योंकि हम Weight Loss Pan cake बना रहे हैं, तो उसको सिर्फ तवे हल्का सा लगाने के लिए यूज़ करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ एक बर्तन में तीन करछी बेसन ले रही हूँ। बेसन को पहले से ही मैंने छान करके रखा हुआ है ताकि मैं इसे कभी भी यूज़ पड़े तो ले सकूँ। अब मैं उसमें डालूँगी स्वाद अनुसार नमक, थोड़ी सी लाल मिर्ची और थोड़ा सा अजवाइन ताकि गैस ना हो। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालकर मैं उसे घोल लूँगी। पानी बहुत थोड़ा थोड़ा यूज़ कीजिएगा ताकि उसमें गांठें ना पड़े। धीरे धीरे उसको घोलिए और जब तक कि वो अच्छे से पेस्ट ना तैयार हो जाए तब तक आप उसको अच्छे से फेंटते रहिए। आप पानी उसमें थोड़ा थोड़ा मिलाइए, जितना आपको ज़रूरत हो उतना ही आपको पानी मिलाना है। जब आपको लगे कि हाँ आपका बैटर जो है अच्छे से घुल चुका है तब तक उसमें पानी थोड़ा थोड़ा मिलाइए और उसे अच्छे से फेंटते रहिए, उसमें लम्स ज़रा भी नहीं आने चाहिए। ये देखिए मेरा पेस्ट बहुत अच्छे से रेडी हो चुका है। तो अब इसमें डालती हूँ मैं यहाँ पे अनियन। ये मैंने एक अनियन को कट करके रखा था और उसमें अच्छे से मैं इसे डाल दूँगी। इसको मिला लीजिए उसमें। और अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ पालक। आठ से दस पत्ते मैंने लिए हैं, उसको बारीक बारीक चॉपिंग किया है ताकि जो है, क्योंकि हमारा कोई भी वेजिटेबल हो उसमें ग्रीन अच्छा ही रहता है। ये सीक्रेट जो मैंने आपको बताया था चिया सीड वो ऐड किया है। अब गैस चालू करेंगे। मैंने यहाँ पे नॉन स्टिक तवा लिया है ताकि मुझे बहुत ज़रा सा ऑयल लगाना पड़े। आप ये देख सकते हो मैंने बहुत हल्का सा ऑयल यूज़ किया है, ऑलिव ऑयल यूज़ कर रही हूँ मैं यहाँ पर, बहुत हल्का सा ताकि ये चिपके नहीं, बस उतना ही। अब यहाँ पे मैं जो मेरा बैटर है उसको हल्के से मैं यहाँ पर रख दूँगी, क्योंकि हमने पहले ही तवा गर्म कर लिया तो ये जल्दी सिक जाएगा। अब दूसरा सीक्रेट मसाला दालचीनी पाउडर, इसको आपको तुरंत ही ताज़ा ताज़ा कूटना है, पहले से ही पिसा हुआ मत डालिएगा क्योंकि उससे इफ़ेक्ट ज़रा कम आता है। तो यहाँ पे मैं जब भी बनाती हूँ उसे ताज़ा ताज़ा ही पीस लेती हूँ। तो ये मेरा पाउडर तैयार हो गया। हल्का सा इसको स्प्रिंकल कर लीजिए, बहुत ज़्यादा नहीं करना है, हल्का सा स्प्रिंकल करना है। और जब ये सिक जाए तो इसको धीरे से आप पलटी कर दीजिए। वाह, खुशबू तो बहुत अच्छी आ रही। तो रेडी है हमारा Weight Loss Pan cake. आप इसे सॉस के साथ खा सकते हैं, मिंट चटनी के साथ खा सकते हैं, ग्रीन चटनी के साथ खा सकते हैं, दही के साथ खा सकते हैं, जैसे भी आप इसे एंजॉय करना चाहते हैं वैसे खा सकते हैं। Thank you so much.